नमस्कार साथियों, Civilstap Himachal में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो Himachal Pradesh public service commission के द्वारा JOA Accounts और junior auditor की टोटल 79 वैकेंसीज को अनाउंस कर दिया गया है। इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपको HPPSC की ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगी। तो आज का जो सेशन होने वाला है इसमें मैं पूरी नोटिफिकेशन आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। जो भी उसके की पॉइंट्स है वो सारे डिस्कस करूंगा, प्लस क्या उसमें नेगेटिव मार्किंग है, कैसे स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है, वो सारा का सारा आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो भी कोई डाउट होगा वो क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा अगर कुछ भी आप मुझसे पूछना चाहते हो तो इसी वीडियो के कमेंट में आप मुझसे पूछ भी सकते हो। तो दोस्तों अगर हम बात करें आज की इस पर्टिकुलर नोटिफिकेशन की, तो ये नोटिफिकेशन का नंबर है two by two twenty twenty four, ये नोटिफिकेशन का नंबर है। और इसको फिल करने की JOA Accounts और junior auditor की जो इन वैकेंसीज को फिल करने की जो लास्ट डेट है वो कितनी है, 8 मार्च 2024। इंपॉर्टेंट डेट्स आप सभी को पता होना चाहिए। वैकेंसी कौन सी है हमारे पास? वैकेंसी है JOA junior office assistant accounts की, ठीक है, और दूसरी है हमारे पास junior auditor, junior auditor. तो पहले तो दो वैकेंसीज है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये जो JOA Accounts है, ये वैकेंसीज पहले HPSSC निकालता था, अगर आपको याद हो तो HPSSC के द्वारा इन वैकेंसीज को निकाला जाता था। इसका लास्ट पेपर है पोस्ट कोड 996 जो कंडक्ट किया गया है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट और Accounts डिपार्टमेंट में, ठीक है। अब अगर मैं वैकेंसीज की बात करूं तो टोटल JOA की, JOA Accounts की 42 वैकेंसीज है और junior auditor की 37 वैकेंसीज है, ठीक है। तो यहाँ पे मेंशन किया गया है कि online recruitment applications are invited from desired and eligible candidates for the recruitment of forty two, 42 vacancies है टोटल किसकी, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट Accounts की, ठीक है जी, क्लियर। और कौन सा डिपार्टमेंट है, HP state civil supplies corporation limited. अब आगे ब्रेकअप भी दिया गया है कि इन 42 में से अनरिजर्व्ड है 19, एससी ऑफ Himachal Pradesh है 9, एससी ऑफ Himachal Pradesh बीपीएल की है 1, बीपीएल मतलब बिलो पॉवर्टी लाइन। उसके बाद एसटी ऑफ Himachal Pradesh 1 है, ओबीसी की 7 है और बीपीएल कैटेगरी में ओबीसी जो है उनकी 1 वैकेंसी है, ईडब्ल्यू, ईडब्ल्यूएस की 4 है। और ये टोटल मिला के कितना बनता है हमारे पास, 42 वैकेंसीज बनती है। पूरा ब्रेकअप दिया गया है। ऐसे ही अगर हम बात करें जो हमारा junior auditor है, ये भी क्लास 3 की वैकेंसी होती है, ये एचपी स्टेट ऑडिट डिपार्टमेंट में है ये वाली वैकेंसी। और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, 37, जिसमें जनरल कैटेगरी की 16 वैकेंसी है और ऐसे ही बाकी कैटेगरीज की भी वैकेंसी इसमें पूरी की पूरी मेंशन है। तो दो वैकेंसीज है टोटल, JOA Accounts ये हमने समझ लिया, और एक junior auditor. टोटल इन दोनों का मिला के कितना बनता है, 79।
ठीक है। अब अगर हम बात करें इन पर्टिकुलर वैकेंसीज की, तो ये दोनों की दोनों वैकेंसी जो है ये कॉमर्स के साथ एसोसिएटेड हैं, यानी कि कॉमर्स बैकग्राउंड के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये वैकेंसीज हैं। और ये नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है कि सिर्फ वही स्टूडेंट इन वैकेंसीज को फिल कर सकते हैं जिन्होंने बीकॉम करी है, यानी कि जो स्टूडेंट्स कॉमर्स कॉमर्स ग्रेजुएट्स हैं वही इस एग्जाम को फिल कर सकते हैं। तो कंपटीशन आप खुद ही देख लो कि ऑलरेडी वन फोर्थ वन फिफ्थ हो चुका है, यानी कि अगर मैं ऑन एन एवरेज देखूं तो 10 बच्चों में से अगर मान लो 10 स्टूडेंट ग्रेजुएशन करते हैं तो उसमें से लगभग 10 में से दो, मैक्सिमम दो या तीन, तीन बड़ी हद है जो कॉमर्स में ग्रेजुएशन करते हैं। बाकी इसमें आर्ट्स के स्टूडेंट भी रहते हैं, साइंस के स्टूडेंट्स भी रहते हैं, ठीक है ना, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स रहते हैं जो मेजोरिटी में इन पे जाते हैं। और कॉमर्स ग्रेजुएट्स जो है वो काफ़ी कम होते हैं एज़ कंपेयर टू, देखो आपने भी जहाँ से ग्रेजुएशन करी होगी आपने भी देखा होगा कि एक पर्टिकुलर कॉलेज में डिफरेंट ब्रांचेज होती हैं और उसमें जो कॉमर्स ब्रांच होती है उसमें लगभग वन फिफ्थ स्टूडेंट ही होते हैं, यानी कि दस में से दो ही मान के चलो, एक या दो या मैक्सिमम तीन, बड़ी हद, ठीक है ना। तो कंपटीशन भी ऑटोमेटिकली कम हो चुका है। तो जितने भी बीकॉम के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मतलब बीकॉम खत्म कर लिया अपने कॉमर्स ग्रेजुएट्स हैं, वो इस फॉर्म को जरूर फिल करिएगा, ठीक है। फिल करने की लास्ट डेट क्या है? आठ मार्च, आठ मार्च। और ये फॉर्म कहाँ से फिल होगा हमारा? HPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट से, HPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट से, ठीक है। Then after अगर हम एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट बहुत ज़्यादा है, don't worry, ठीक है, एज लिमिट बहुत ज़्यादा है। अगर हम देखें तो 18 टू 45 जो क्लास थ्री की जितनी भी वैकेंसीज होती हैं, क्लास थ्री की जितनी भी हमारी वैकेंसीज होती है उन सब में एज लिमिट क्या होती है? 18 टू 45 होती है, है ना, 18 से 45। और इसमें स्पेशल मेंशन किया गया है कि जो शेड्यूल कास्ट के स्टूडेंट्स हैं, शेड्यूल ट्राइब के या फिर अदर बैकवर्ड क्लासेस ओबीसी के स्टूडेंट्स हैं, उनको पाँच साल और मिल जाएंगे, पाँच साल का रिलैक्स और मिल जाएगा एज में, यानी कि उनकी जो एज लिमिट है वो 18 से 50 हो जाएगी, यानी कि इन तीनों के लिए जो एज लिमिट रहेगी वो कितनी रहेगी? 18 टू 50, ठीक है। तो एज लिमिट सबको क्लियर हुई, ठीक है। अब ये जो एज है ये को कब से हम देखेंगे कि जैसे मान लो कोई स्टूडेंट मान लीजिए जिसकी एज 44 है, अभी 44 है या अभी 45 है, तो ये कब से मानी जाएगी? तो उसके लिए मेंशन किया गया है कि जितनी भी ये डेट्स हैं, चाहे वो मिनिमम है चाहे वो मैक्सिमम है, वो देखी जाएगी एक एक दो हज़ार चौबीस से, ठीक है। यानी कि एक एक दो हज़ार चौबीस तक आपकी जो उम्र है वो 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए और 45 साल से कम होनी चाहिए, ये है इसका मतलब, ठीक है। जो एज देखी जाएगी आपकी वो एक एक दो हज़ार चौबीस से देखी जाएगी। तो मेरे ख्याल से लगभग सभी स्टूडेंट इसी एज में ही आते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन करी है तो ऑब्वियसली आपकी एज जो है वो अठारह से ज़्यादा रहेगी, ठीक है। और 45 तो बहुत ज़्यादा एज लिमिट है, सभी इसमें आते होंगे। एक्स सर्विसमैन के लिए मैं बता दूं कि जो जितने भी एक्स सर्विसमैन हैं उनके लिए आप इस चीज़ को फॉलो करिएगा कि एक एक दो हज़ार चौबीस तक आप इस ब्रैकेट में आने चाहिए, ठीक है। Then after अगर हम बात करें फीस कितनी लगेगी, आपने जब फॉर्म भरना है तो उसमें फीस कितनी होगी, तो इसमें जो मैक्सिमम फीस है जो जनरल कैटेगरी के लिए है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए, वो कितनी है, चार सौ रुपये, ठीक है, चार सौ रुपये है। उसके बाद अदर स्टेट, अदर स्टेट का कोई भी कैंडिडेट अगर फॉर्म को भरता है, चाहे वो कैटेगरी से हो चाहे ना हो, चार सौ रुपये उसको भी लगेंगे, मेंशनड है प्रॉपर, ठीक है। उसके बाद अगर कोई male candidate S C, S T, O B C, E W S under B P L, E W S जो बीपी, बीपीएल की कैटेगरी में आता है, यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन में आता है, तो उसको कितने लगेंगे, सौ रुपये लगेंगे, ठीक है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन जो कि जहाँ पे लिखा हुआ है, अच्छा एक्स सर्विसमैन की बात करी गया, उसको पे करने की जरूरत नहीं है, नो फी लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि दो कैटेगरीज है, इनको समझना, एक ये और एक ये। अगर आप जनरल कैंडिडेट हो तो चार सौ रुपये, अदरवाइज सौ रुपये, है ना। अगर आप S C, S T, O B C category के हो, नॉर्मली चार कैटेगरीज को हम ज़्यादा देखते हैं, तो चार सौ और सौ रुपये। तो जब भी आप अपनी कैटेगरी फिल करोगे तो पेमेंट करने के लिए खुद ही बोल देगा कि चार सौ रुपये करने हैं या सौ रुपये करने हैं, तो ये तो ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है, तो मैक्सिमम चार सौ रुपये फीस है इसकी। नेक्स्ट अगर हम देखें सिलेक्शन प्रोसीजर, तो बहुत ही सिंपल है जी, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में तो आपके डॉक्यूमेंट्स को चेक किया जाएगा, टेंथ की मार्कशीट, टेन प्लस टू की मार्कशीट, आपके ग्रेजुएशन की सारी की सारी जो मार्कशीट्स होती हैं उनको, प्लस आपकी डिग्री जो बीकॉम की आपकी डिग्री होगी उसको चेक किया जाएगा। इसके अलावा अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट, अगर आप कोई कास्ट वगैरह एससी ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपका कास्ट का सर्टिफिकेट लगेगा। तो ये सारा कुछ इसमें देखा जाएगा, ठीक है। Then after अगर हम बात करें एग्जाम की, क्योंकि ये स्क्रीनिंग टेस्ट लिखा हुआ था तो इसके बारे में भी बता, बात पता होना चाहिए हमको। तो अगर मैं स्क्रीनिंग टेस्ट की बात करूं तो अगर आपको याद हो तो HPPSC ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था कि क्लास थ्री के जितने भी एग्जाम होंगे उसमें हम दो पेपर लिया करेंगे। पहला पेपर हमारा नॉर्मल पेपर होगा, ठीक है, जिसमें जनरल नॉलेज आएगी एचपीजी के, यानी कि तीस नंबर की एचपीजी के आएगी। उसके बाद general knowledge of national and international affairs यानी कि करंट अफेयर्स आएंगे और जीके आएगी। उसके बाद general knowledge of general knowledge of Hindi language and English language, मतलब आपको क्या क्या आने वाला है, एक तो एचपीजी के, दूसरा आपको आएंगे current affairs plus general knowledge जिसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी इकोनॉमी रहेगी इंडिया की। Then after आपका हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज रहेगा। तो पहला पेपर आपका हंड्रेड एमसीक्यूज का होने वाला है, हंड्रेड मार्क्स का होगा, हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है। और ये जो पेपर होगा ये होगा क्वालिफाइंग, ये पेपर हो, होने वाला है क्वालिफाइंग। हर एक चीज बताऊंगा मैं, धीरे धीरे देखते जाना, ठीक है। क्वालिफाइंग पेपर होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, इसका भी सिग्निफिकेंस रहेगा, आगे चल के बताऊंगा, ठीक है। अब जो दूसरा पेपर है इसका, पेपर टू, तो पेपर टू क्या है? Subject aptitude test. अब कह रहा है कि इसकी जो, इसका जो सिलेबस है ना वो मेंशन नहीं है कि इसमें क्या आने वाला है। इतना पता है कि सौ नंबर का होगा, हंड्रेड मार्क्स का होगा, दो घंटे का पेपर होगा और ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ठीक है। और ये जो दो घंटे का हमारा पेपर होने वाला है पेपर टू, जो कि सौ नंबर का होने वाला है, सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट, इसमें क्या रहेगा? Accounts. जैसे अगर हम बात करें जेओए की, अगर मैं जेओए की बात करूं, यहाँ पे मैं एक स्लाइड ले लेता हूँ। जेओए का पेपर अगर आपने देखा हो तो जेओए का जो Accounts का हमारा पेपर होता है उसमें क्या क्या चीजें आती हैं। एक तो आपको Accounts के ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं इसमें, ठीक है, टैली के ऊपर सवाल आते हैं, इंश्योरेंस सेक्टर के ऊपर क्वेश्चंस आ जाते हैं, इकोनॉमिक्स के ऊपर काफी सवाल बनते हैं, ठीक है ना। उसके बाद शेयर मार्केट के ऊपर, स्टॉक के ऊपर है ना, शेयर शेयर मार्केट होती है जो, उसके ऊपर सवाल बनते हैं इसमें। तो ये वाला पार्ट रहता है किसका? Accounts का। तो चांसेस है कि जो आपका एसएटी भी होगा वो भी सेम ही रहेगा, यही चीजें इसमें पूछी जाएंगी, ठीक है। Accounts के सवाल रहेंगे, टैली के जो सॉफ्टवेयर होता है उसके क्वेश्चंस रहेंगे, इंश्योरेंस के क्वेश्चंस होंगे, इकोनॉमी के होंगे, शेयर मार्केट के हमारे क्वेश्चंस होंगे, मैनेजमेंट के क्वेश्चंस होंगे। मैनेजमेंट के भी पाँच छह सवाल आते हैं, दो तीन टॉपिक्स होते हैं मैनेजमेंट के, पूरी मैनेजमेंट नहीं पढ़नी होती, दो तीन टॉपिक्स होते हैं मैनेजमेंट के, ठीक है। तो जब आप तैयारी करना शुरू करो तो पेपर वन के साथ साथ आपने पेपर टू की तैयारी भी शुरू करनी है, एसएटी की भी, क्योंकि यही सिलेबस रहने वाला है। और जब आपका मान लीजिए जब एसएटी का सिलेबस आएगा, जो कि एग्जाम्स के लगभग दो महीने पहले HPPSC द्वारा निकाला जाता है, तो अगर कुछ सिलेबस एक्स्ट्रा होगा तो वो एक्स्ट्रा सिलेबस पढ़ेंगे हम, हम पूरा नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि चीज़ें यही रहेंगी। अगर आपका JOA Accounts का पेपर है तो ऑब्वियसली उसमें Accounts ही आएगा, उसमें टैली के बारे में ही पूछेंगे, ठीक है ना, उसमें बेसिक इन्फॉर्मेशन ही आएगी आपके Accounts के रिगार्डिंग, मैनेजमेंट के रिगार्डिंग, ठीक है। junior junior auditor है तो ये चीज़ें भी रहेंगी आराम से, ठीक है ना। तो जब सिलेबस आएगा हमारा, ऑफिशियल सिलेबस आएगा, उसमें अगर कुछ एक्स्ट्रा हुआ तो वो एक्स्ट्रा पढ़ेंगे उसके बाद, पर पहले हमें बेसिक अपना सारा क्लियर करना है, ठीक है। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, यही सिलेबस रहता है JOA Accounts का भी, और इसका एक डिटेल्ड सिलेबस जो है वो हम अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर भी डाल देंगे, ठीक है। इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर आपका डिटेल्ड सिलेबस भी आ जाएगा, ताकि आपको पता चले कि आपने बेसिकली पढ़ना क्या है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, ये तो हो गया हमारे पास। अब नेक्स्ट अगर मैं पेपर वन की बात करूं तो पेपर वन जो है ये क्वालिफाइंग है।
ये पेपर वन क्या है, क्वालिफाइंग है, यानी कि जो आपकी मेरिट बनेगी वो एसएटी के ऊपर बनेगी, सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट के ऊपर बनेगी। तो इन सौ नंबर में जिसके नंबर ज्यादा होंगे, जिसके नंबर ज्यादा होंगे उसका मेरिट में ऊपर सबसे ऊपर नाम होगा, ये उसने स्कीम में बोला हुआ है, ठीक है। उसके बाद ये जो दोनों हमारे टेस्ट हैं, ये जो दोनों के दोनों हमारे टेस्ट हैं, इसमें नेगेटिव मार्किंग होने वाली है point two five. Point two five negative marking का मतलब क्या है कि जैसे सौ नंबर का पेपर है, सौ क्वेश्चंस हैं, यानी कि एक एक सवाल एक नंबर का है, तो अगर आप चार सवाल गलत कर देते हो तो एक सवाल जो आपने ठीक किया है उसका नंबर भी कट जाएगा। मतलब मान लीजिए मैंने दस दस सवाल अटेम्प्ट करे, दस में से, ऐसे मैं समझाता हूं आपको कि दस सवाल मैंने अटेम्प्ट करे हैं, राइट मैंने किए हैं छः और रॉन्ग मेरे हो गए चार, ठीक है। तो ये जो चार गलत करे हैं ना, ये चार का पॉइंट टू फाइव जो कि कितना होता है एक, तो एक नंबर मेरा यहां से कम हो जाएगा, यानी कि मेरे नंबर कितने आएंगे, पांच आएंगे। मेरे मार्क्स कितने आएंगे, पांच आएंगे। इसे कहा जाता है नेगेटिव मार्किंग। इस तरीके से नेगेटिव मार्किंग होती है। तो वो पेपर वन और पेपर टू दोनों में रहेंगी कितनी, पॉइंट टू फाइव, ये मेंशन्ड है ऑलरेडी नोटिफिकेशन में। उसके बाद ये जो पेपर वन है इसका क्या सिग्निफिकेंस है, इसका रोल क्या रहता है मेरिट में, वो बता देता हूं। जैसे मान लीजिए कोई दो पर्सन थे, एक ए और एक बी, ठीक है। तो क्या हुआ कि जो एसएटी दिया, पेपर वन दोनों ने क्वालिफाई कर लिया, तो जो एसएटी था, सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट था, उसमें सौ में से ए के भी सत्तर नंबर हैं और बी के भी सत्तर नंबर हैं, ठीक है। ए के भी सेवेंटी मार्क्स आए और बी के भी सेवेंटी मार्क्स आए, तो ये तो टाई हो गया, बराबर हो गए नंबर। तो जब भी दो पर्सन के नंबर बराबर होंगे तो उस केस में हम क्या देखेंगे, पेपर वन देखेंगे। तो अगर पेपर वन में ए के नंबर ज्यादा हुए तो ए का सिलेक्शन हो जाएगा, बी का नहीं होगा। अगर मान लो लास्ट में फंसते हैं वो, तो रैंकिंग वाइज ए की रैंकिंग ऊपर चली जाएगी, जिसके मतलब ज्यादा नंबर होंगे पेपर वन में उसकी रैंकिंग फिर ऊपर चली जाएगी। ये मेंशन किया गया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। उसके बाद एक चीज और लिखी गई है कि मान लो कभी कोई ऐसा संजोग बन जाए कि एसएटी में भी बराबर नंबर आ गए और पेपर वन में भी दोनों के बराबर ही थे नंबर, यहाँ भी सौ में से सत्तर थे दोनों के या साठ नंबर थे दोनों के, ठीक है। तो उस केस में देखी जाएगी डेट ऑफ बर्थ। तो जिसकी डेट ऑफ बर्थ ज्यादा होगी, जो उम्र में बड़ा होगा उसको ऊपर रैंक उसका ऊपर आएगा, और जो रैंक नंबर छोटा होगा, जो बच्चा छोटा होगा उसका जो रैंक है वो नीचे चला जाएगा। तो इस तरीके से पेपर वन का भी सिग्निफिकेंस है, लेकिन वो कहाँ होगा, जहां पे टाई होगा पेपर टू में। समझ गए बात को जी। तो ये सारी चीजें it is a part of the notification जो मैंने आपके साथ डिस्कस करी हैं। तो I hope ये आपको सारा समझ आया होगा। पेपर जो है उसमें मेंशन नहीं है अभी कि पेपर जो है वो ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, बट हाँ एक चीज उन्होंने और बोली है इसमें कि जो आपका एग्जाम है अब उसमें क्या होने वाली है, पांच ऑप्शंस, चार ऑप्शन तो ए बी सी डी जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, और पांचवी ऑप्शन होगी कि आपने सवाल को अटेम्प्ट नहीं किया है तो वो उस पर आप सर्कल लगाओगे। यानी कि इस तरीके से आपको बताता हूं, कि मान लो ये कोई एक्स वाई जेड एक क्वेश्चन है, इस तरीके से एक्स वाई जेड ये कोई एक सवाल है, इसमें ए ऑप्शन है मान लीजिए कुछ टेन, बी ऑप्शन है मान लीजिए ट्वेंटी, सी ऑप्शन है थर्टी और डी ऑप्शन है हमारे पास फोर्टी, इस तरीके से है। और ई ऑप्शन क्या आएगी कि question not attempted, question not attempted, question not attempted, ऐसे। तो मान लीजिए अगर आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है तो अगर आपका आंसर भी आ रहा है तो आप बी को सर्कल करोगे ऐसे अच्छे से ओएमआर पे, ठीक है ना। लेकिन मान लीजिए आपने ये सवाल नहीं करना है तो छोड़ना नहीं है, ऐसा नहीं है कि आप किसी को भी सर्कल ना करो। अगर आपने क्वेश्चन को स्किप करना है तब भी आपको इसको क्या करना पड़ेगा, इसे मार्क करना पड़ेगा। और इन केस अगर आपने मार्किंग नहीं करी, इन केस आपने मार्किंग नहीं करी तो उस केस में इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको नेगेटिव मार्किंग मिलेगी, यानी कि आपका पॉइंट टू फाइव नंबर फिर कट जाएगा यहाँ पे। ये चीज ध्यान रखना कि भाई जहां पे आपने सर्कल करना ही करना है, स्पेशली मेंशन किया गया है बोल्ड में नोटिफिकेशन में, और दोनों नोटिफिकेशन मैं आपको टेलीग्राम चैनल के माध्यम में माध्यम से आपको आपके साथ शेयर कर दूंगा, आपने एक बार पढ़ लेनी है उसको, ठीक है। इसके अलावा टेलीग्राम को आप सभी ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। रीज़न क्या है उसके पीछे का कि जितने भी हम आ, कोई भी नोटिफिकेशन होती है या कोई भी हमारी तरफ से कोई इनिशिएटिव होता है वो हम अपने अपने टेलीग्राम के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से आपके साथ शेयर करते हैं। तो I hope इस पूरी नोटिफिकेशन का भी आपको इन एंड आउट पता चल गया होगा। कोई भी अगर आपका डाउट है तो कमेंट सेक्शन आपके पास है, कमेंट करिए, मुझे बताइए क्या डाउट है, आपका क्लियर हो जाएगा कमेंट सेक्शंस में ही, या फिर एक और वीडियो बना के आपके डाउट्स को भी क्लियर कर दिया जाएगा। तो इसी के साथ आज की सेशन मैं ख़त्म करता हूँ। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर करिए जिन्होंने बी कॉम करी हुई है, वो भी इस फॉर्म को ज़रूर भरे। देखो ये मौके बार बार नहीं मिलते हैं और इसमें कंपटीशन भी कम है, सारे ग्रेजुएट नहीं आएंगे, सिर्फ कॉमर्स ग्रेजुएट यहाँ पे रहने वाले हैं। तो इसी के साथ दोस्तों आज का सेशन मैं ख़त्म करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you very much, bye bye.